हेलो स्टुडेंट्स आज मैं आपको पढ़ना जाड़ा हूँ मैठ्स और मैठ्स में आज आपको पढ़ाऊंगा नंबर सिस्टम नंबर्स के बारे में तो स्टार्ट करते हैं नंबर सिस्टम से नंबर सिस्टम तो गाइज मतलब दोस्तों आज हैं नंबर सिस्टम जो है पढ़ेंगे तो नंबर सिस्टम में वहारा एक चीज होता है कि हमारे सबसे पहले प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू आता है और प्लेस वैल्यू आते है और प्लेस वैल्यू अभी क्या बताता हूं में प्लेस वैल्यू क्या होता है तो कि अजुब तो तू वजु कि अजुब तू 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 या फिटना पर इक वद एग्ट व्यू एंप तू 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 तो डीजिट्स बोलते हैं और डीजिट्स भी हम लोग आज पढ़ेंगे और कुछ और तीज़ें तो प्लेस वैल्यू में प्लेस वैल्यू जैसे कि मैंने आप एक नमर लिखा वन जीरो फाइफ थ्री जीरो अब यहां पर पूछा मुझसे फाइफ का प्लेस वैल्यू बताना है कि स्काइस फाइब का फाइब का उन्यारे उसके बात प्रियस उसके बाद प्र यहां पर यूह से जिकозмड को लिग देना और फिर कांट करना है इसके पीछी कितने डीजिट्स है और यहां पर उत्ने जीरो डाल दिरोभे से हमारा वेलु का प्लेस वैलु का मैं बताता हूं और जहां पर आगर फेस वैल्यू में को फाइव बोला तो अगर हम प्लेस निकालते हैं लेकिन यहां पे पुछ्ट है हम लोग इसके पीछे वाले नंबर्स वो काउंट नहीं करना है डारेक्ट फाइव को लिग देना है जो यहां और घिवेंग मेना और अगर कोला कि हमनों को वाइब का बताना है Oh अब उसमें दुट रूल है उसके बाद पर यह और यहां पर । यहां भी थेना है जान गाई यह यह से ऺज़ा • प्लेस्ट वैल्यू का रोल है और ये योडा जो है ये हमारा प्लेस वाइल्यू यह हमारा जो है यह हमारा जो है प्लेस वाइल्यू है और से हैं दुद कुछ आला जिए reckon जीरो में आप माल जेड़े अपने जीरो लिए प्रीजिए नई हमको आईसा जो है सोफ मारी करना है हमको वैसे नहीं करना है इसका प्लेस वैल्यू प्लेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू दोनों ही जो है अधिया सेम होई तो और यहां पर फेसल को भी एक जिए जिता हूं फाइब सरी जीरो फाइब उसकी वाद करिया पर जीरूपनी गल्द इसका भीजिरो होगा तो यहां पर आपका डिफीश्ण जो है लिग देता हूं जो झाल झाल तो यह जो मैंने अभी आपको यहां पर इतना फूरा देखके दिखाया है लिखके जो इतना फूरा दिखाया है यह दर्शाता है कि दोनों फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू जो है जिरो का जो है दोनों जो है सेम होता है और वो क्या होता है और अंसर जो होता है उसका जीरो होता है जीरो जीरो उसका अंसर हमेशा जीरो होगा यह वाला जीरो है तो इसके पीछे बह्त करके इसका 00000000 hall यह जो है Um हो जाएगा तो यह वाला जो होगा यह उसने जीरो की जीरो डाल दे यह उसका गलत हो जाएगा और यह जो होगा जो इसने एक ही जीरो डाला है इसके पीछे वाले रमस काउंट करने की दर्वत नहीं पड़ती है अगर आप चाहे तो इसे नोट कर सकते हैं उतना यह जरूरी नहीं है पर यह जाना जुरूरी यह है अगर आपको से कुल कोशन पूश्टा है इस टाइप में ओके तो अब मैं आपको बताता हूं डिजिट्स क्या होते हैं मैं आपको डिजिट्स बता देता हूं पहले इसको मिटा लेते हैं दो अब डिजिट्स क्या होते हैं डिजिट्स तो डिजिट्स क्या हो जाएंगे हमारे जीरो वान ट्यू त्री फॉर फाइव फीजिट्स सेवन एट्सक्टरा तो पहले जो होता है क्या अब मैं आपसे बस एक हलका सा यह इंग्लिश का कुर्षें कर दिता हूं क्या इसे क्या पढ़ते हैं इसे एीटिसी पढ़ते हैं क्या इसे एक बदेड सेंट्सक्रार इसका है एक सब्सक्राइब इसके बाद हमने एक डॉट डालते है जैसे यह दर साथा है कि यह इसका फुल फ्रॉम नहीं है इसका शॉर्ट फॉर्म है एक सब्सक्राइब तो अब हमें यहां पर डीजिट्स तो यह नंबर्स हो जाएंगे अब लोग पढ़ेंगे होल नंबर्स की ब होल नंबर्स और नाचूरल नंबर्स हम लोग पढ़ेंगे होल नंबर और नाचूरल नंबर्स होल नंबर्स लोग पढ़ेंगे हैं लिए यह नंबर्स का है और यहां पर लेगाता हो हूँ है और नंबर्स का इधर लेगाता हो तो जो तो जो फूल नमबर होते हैं तो भी पहले नेच्टूरल जाना दूरूर यह पहले है नेच्टूरल नेच्टूरल जो है वान ट्यू ट्री फोर फाइव सेख सेवन एट नाइन तेन और यह नेच्टूरल नमबर का मतलब क्या हुआ वह नमबर जो प्राकिर्टिक ने हमें दिये हैं वह थे एक डो तीन का प्राइश सारा लोड़स ग्यारा बढ़ते हैं एक्सेट्रा और वोल नमबर क्या होता है वोल नमबर यहां से जीरो वान त्यो पञाई ग्रेंश सावन एच नाइन तो फिचेटिक दो तो जो डिजिट है tinha जो मतलब होता है होल मतलब होता है हम इसका लिड़ देता हूं जो प्राकिर्थी ने दिया है के प्राकिर्तिक ने दीए है और वाल नंबर हमें नंबर सारे संख्या होल मतलब वहल मतलब पूरा संख्या तो यहां पर 0 का 0 नोनों के बीच का डिफरेंस है इसमें 0 नहीं होता है और इस वोल नमबर में 0 होता है और इसमें 0 नहीं होता है अब हम लोग जो है अब है इसमें एक बात है कि तू मिटा देता हूं पहले नमबर सिस्टम मैंने आपको नमबर नाच्राल नमबर बता दिया अब अब मैं आपको एक चार्ट दिखा चार्ट दिखाता हूं कि स्केल कि रहा हुआ कि अ कि अ कि तू में आपने जल्दी से चार्ट बना देता हूं कि आप चार्ट ये वांदे लाम्न बाद देता। के अप्रुंस, जुन्स, तॉन्स, टॉन्स, तॉन्स, तॉन्स, जॉन्स, जॉन्स, आथ, सॉन्स, यहां पर हमारा वन्स पर क्या आता है यह वन हो जाएगा और टेंस पर क्या होगा टेंस पर यह यह जाएंगा है जो हमारे तेन जीसमें हमारे टेंस पर चेह यह यह होते हैं जीसमें हमारे ही पढ़ते हैं और हम आपको एक बात बता नहीं दिजिट जो होते हैं वो तनहीं होते है जीरो वान ट्यू ट्री फोट पाइप जिक्स सावन एट एन नाइन को डिजिट नहीं होता है है यहीं सब डिजिट से डिजिट से ही नंबर बनता है और डिजिट वह 0123456789 होते हैं और इनके जो नंबर होते हैं वह भी 10 होते हैं पर 10 को जो है यह इसमें 10 नहीं आता सिर्फ सिंगल सिंगल डिजिट होते हैं आप जहां पर इक सिंगल नंबर है वाण चुग थी इसके पिछ ना ही कोई 0 नंबर है कुछ है तो यह हमारा हो जाएगा वन जीरो वाण चूग त्री हो जिए यहां पर आया और यह वी दोने प्रेजिट है और थाउजंड थाउजट में क्या है कि थाउजंड का थाउजड में उसके पीचे 3-0 लखते हैं और गृण जीरो होते हैं अब करोड में बता देता हूं अभी और भी है जगा बची हुई है तो यह नहीं पताता हूं लाक कर दो को अधार को एंड लाक टन लाक करोर टन करोर तो कुछ इतने टाइप को यह आपको दस करोड तक बताओं गोड वन लाक वन लाक इतने होते हैं वान फाइब तो वन लुख जो होता है उसमें 50 होते हैं और यह प्लेस वैल्यू चार्ट है तो देख लिए यहां पर इक अगशाप लागेगा इस जगह पर कॉमा लागेगा यहां पर फ्रस्ट यहां पर इक कॉमा दूसरा कॉमा यहां तो स्टार्टिंग में जो मारा होता है प सिस्टम में दो टाइप को इंटरनेशनल और इंडियन सबसे पहले यहां पर तीन के बाद लगता है उसके बाखी समय दो दो में लगता है लगता है और 10 लाक में कर दो 1000 लाक में हमको जो है 6 होते हैं यह इसमें जीयर को को जो है number of zeros लिख देता हूँ number of zero square to seven इसमें number of zero square to six, it's called to number equal to five, इसमें नाम को चार होते हैं और इसमें तीन इसमें दो बाखी सबकत असान है इसका भी असान है और टेन करोड में होते हैं हमादे टोटल आठ जीरो वान टू त्री डी पर यहां लुशर्रिक और अगर गयिए एकम ल गेहले किसर सक्राव यहां और अगर इसके आगे भी अड़ी खर्म होते हैं और वह आते हैं तो यहां पे भmas लगाना पड़ेगा पोड़ा भी आगे में कुछ नहीं है तो यह हमारा है इंडियान इंडियान प्लेस वैल्यू इंडियान प्लेस वैल्यू इंडियान प्लेस वैल्यू चार्ट यह पूरा है जो फूर्य बनाया है प्लेस वैल्यू सी चीज़ें आगे प्लेस बड़ा जैसी हाट हाट चीजों के बाड़े में इस बाते करेंगे पर आज के आज के लिए इतना ही अगले एपसोड में हम लोग अगले पार्ट में हम लोग हैं और भी चीजों के बारे में पढ़ेंगे आज के लिए बस इतना ही अगले पार्ट में हम लोग और कि आज आगे इसके पढ़ेंगे इंटरनाशनल पेस वालो सिस्टम के बाड़ेंगे और भी बहुत कुछ के बारे में हम लोग जो हैं अगले पार्ट में पढ़ने वाले हैं तो थेंक यू थेंक्स फर वाचिंग